अब आते हैं, types of shares जरा बात कर लेते हैं, कितने कितने तरह के shares हैं, एक होते हैं blue chip stocks, blue chip का मतलब होता है, जो well established company है, चाहिए हैं, एक होते है growth stock, जो की नहीं नहीं company हैं, लेकिन fundamental strong है और growth अच्छी हो रही है, जो blue chip stocks होते हैं, वो काफी पुरानी 25-25 साल हो जाते हैं उन company हो, reputed company हैं, समझ रो, लेकिन जो growth वाली company हैं, वो 5-10 साली नहीं है, लेकिन fundamental strong हैं, इसलिए आपको वो अच्छी लगती है, तो blue chip जो companies होती हैं, उनमें आगर आप एसा लगाते हो, तो वो best choices होती हैं, हलांकि return इतने जादा नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको पैसा save रहेगा और return ज high होते हैं, आपको saving account और FDFD इंसे तो अच्छा ही मिल जाएगा, mutual fund से भी अच्छा मिल जाएगा, और decent return देता है आपको, dividend भी अच्छा खासा होता है, ठीक है?